Welcome back guys. तो ये जो क्वेश्चंस आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये है आपका सेकंड शिफ्ट। आज जो इंडियन AIRFORCE का एग्ज़ाम हुआ उसमें सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन है, ठीक है। दोनों मिक्सचर क्वेश्चन है, दोनों मिक्स है और इसमें आप लोग देख लेना, आपने एग्ज़ाम दिया होगा तो आपको पता ही होगा कि कौन सा सेकंड शिफ्ट का है और कौन सा थर्ड शिफ्ट का है, ठीक है। लेकिन सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हम क्वेश्चंस को सभी को एनालाइज करेंगे, देखेंगे एंड then last में मैं बताऊंगा कि आपको कल के लिए क्या करके जाना है और इस बीच में भी बताऊंगा कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि आपको बताना ज़रूरी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस को। उससे पहले बोलना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो नई नई वीडियोस सबसे पहले पाने के लिए। तो अब शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन देखिए, फीकल का एंटो पूछा था, ठीक है। एंटोनियम्स जो होता है फीकल का पूछा गया था, तो इसका जो एंटोनियम्स होता है वो दो हो जाता है, ठीक है, कांस्टेंट और स्टेबल। कांस्टेंट और स्टेबल होता है फीकल का एंटोनियम्स। तो आपका जो भी ऑप्शन में था इन दोनों में से वो आप किए हैं तो आपका बिल्कुल सही है। फीकल का एंटो क्या होता है, कांस्टेंट और स्टेबल। अगला क्वेश्चन था कि एडमिट का सिनोनियम्स क्या होता है, एडमिट का साइनो क्या होता है। तो दोस्तों एडमिट का दो यहाँ पे मैंने लिखा है, कॉन्फेस भी हो जाता है और रिवील भी हो जाता है। अब ऑप्शन में क्या था ये तो मुझे नहीं मालूम है, लेकिन एडमिट का ये साइनो हो जाएगा आपका कॉन्फेस और रिवील। तो आपका जो भी था वो आपने किया होगा तो सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन था दोस्तों कि मनुष्य ने सबसे पहले किस धातु का उपयोग किया। तो दोस्तों मनुष्य ने सबसे पहले तांबे का उपयोग किया था, ठीक है। धरती पे सबसे पहले मनुष्य ने, मानव ने तांबा का उपयोग किया था, तांबा धातु का उपयोग किया था। ये क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है एग्जाम्स में। आगे क्वेश्चन था कि स्टैचू ऑफ यूनिटी किसे समर्पित है। दोस्तों ये क्वेश्चन कल भी पूछा गया था, ठीक है, कल सेकंड शिफ्ट के एग्जाम में, और आज भी पूछ दिया गया। कल मैंने बोला था कि आप लोग स्टैचू ऑफ यूनिटी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होंगे, उसकी लंबाई कहाँ पे है, किस नदी के किनारे है, सब देख लेना अच्छे से। गुजरात में है ये, आप लोग ये चीज़ भी याद रखना, क्या पता कल एग्जाम में पूछ दे कि कहाँ पे स्थित है, ठीक है। और उसके बाद आपका लंबाई 180 मीटर के आसपास है, आप एक बार चेक कर लेना, ठीक है। और स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल को समर्पित है, तो ये भी याद रखना, क्या पता फिर से रिपीट कर दे क्वेश्चन को, कुछ पता नहीं है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है वो आप ज़रूर देख लेना। और एक चीज़ और देख लेना कि हो सकता है ये भी पूछ दे कि स्टैचू ऑफ यूनिटी को कब कब इसकी उद्घाटन हुआ इसका और किसने किया, ठीक है। तो नरेंद्र मोदी ने किया था, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आप देख लेना अच्छे से। उसके बाद नॉन वर्बल रीजनिंग जो कि फिगर का क्वेश्चन आता है वो चार थे, ठीक है, फिगर का क्वेश्चन चार था। उसके बाद एक घड़ी वाला जो क्वेश्चन होता है वो था और एक और क्वेश्चन था, ठीक है। तो पाँच छः क्वेश्चन ऐसे थे जो कि आप आसानी से बना सकते हो, मतलब easy to moderate type question थे। नॉन वर्बल रीजनिंग काफ़ी अच्छी थी, मतलब चार पाँच नॉन वर्बल रीजनिंग के क्वेश्चन आ ही रहा है हर एक शिफ्ट में, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा नॉन वर्बल पढ़ लेना, अगर अभी भी आपके पास टाइम हो तो आप नॉन वर्बल क्वेश्चन को थोड़ा देख लेना एक बार फिर से, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन था कि वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त हैं सुनील अरोड़ा, ठीक है। सुनील अरोड़ा जो हैं ये वर्तमान मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन आया था कि हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन हैं? दोस्तों हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर। अब देखिए दोस्तों, आप, आपने नोटिस ज़रूर किया होगा, मैंने तो नोटिस किया है भाई, आपने किया हो या नहीं किया हो, हमेशा हर एक शिफ्ट में आपका जो है एक जो मुख्यमंत्री सीएम वाला क्वेश्चन, ठीक है, या फिर सीएम वाला या फिर गवर्नर वाला क्वेश्चन, ठीक है, गवर्नर का क्वेश्चन की किस राज्य के गवर्नर, जैसे कि मान लो कि मणिपुर के गवर्नर कौन है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। या फिर किसी किसी एग्जाम में, किसी किसी शिफ्ट में तो दोनों होता है, एक सीएम के लिए और एक गवर्नर के लिए। तो थोड़ा सा आप ये ध्यान दे देना कि किस राज्य में कौन गवर्नर है और कौन मुख्यमंत्री है, सीएम, ठीक है। हो सकता है क्वेश्चन आपका फंस जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, यहाँ पे जो होता है आपका रॉन्ग वर्ड होता है और एक सही होता है, वो जो करेक्ट होता है वो बताना होता है हमें, तो वो था अपोजिट, ठीक है। ऐसे ऐसे ऑप्शन आया था अपोजिट, ठीक है, उसके बाद ऑपोजिट डबल एस यहाँ पे करके, और इसी टाइप के चार ऑप्शन थे, ठीक है। लेकिन जो सही ऑप्शन होगा ऑपोजिट होगा, जो अभी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यही था। ऐसे क्वेश्चन आए थे, बहुत ही इजी था, इंग्लिश बहुत ही इजी। 2019 क्रिकेट विश्व कप कहाँ आयोजित होगा? तो दोस्तों ये तो लगभग हर किसी को पता है कि 2019 का जो क्रिकेट वर्ल्ड कप है वो कहाँ आयोजित होगा, इंग्लैंड में आयोजित होगा, ठीक है। तो इंग्लैंड जिन्होंने भी किया होगा उनका बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे ये देखिए, ये इस क्वेश्चन पे मुझे डाउट है, ठीक है, ये मुझे कंफर्म नहीं है, ठीक है, तो इस पे अभी मैं कुछ बोल नहीं सकता हूँ। लेकिन हाँ एक चीज़ बोलूँगा कि एस पी सी पी और लॉस परसेंट इन तीनों को मिला करके एक क्वेश्चन कुछ आया था इसी टाइप का, कंफर्म नहीं है कि कौन सा क्वेश्चन आया था, ठीक है, लेकिन आया था। तो आप लोग थोड़ा सा देख लेना एस पी सी पी और ये क्वेश्चन, इस टाइप का क्वेश्चन अगर टाइम मिले तो। बहुत ही ईजी क्वेश्चन आ रहा है मैथमेटिक्स से भी, ठीक है। आगे क्वेश्चन था कि आकाश का रंग नीला क्यों दिखता है? दोस्तों आकाश का रंग जो है नीला प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण दिखता है, आकाश का रंग नीला इसीलिए दिखता है। और दोस्तों एक चीज़ और आप ध्यान रखना कि क्या पता एग्जाम में ये भी आ जाए क्वेश्चन कि आकाश में जाने पर, मतलब अंतरिक्ष में जाने पर आकाश का रंग कैसा दिखता है, तो काला दिखाई देता है, ठीक है। तो आप ये भी क्वेश्चन अपने दिमाग में जरूर रखना, क्या पता पूछ दे। आगे नो सुनर के साथ यूज़ होगा। दोस्तों आपने देखा होगा हमेशा जैसे कि नो सुनर के साथ, हार्डली के साथ और ये सब जो होते हैं तेरह चौदह जो कि इंपॉर्टेंट रूल्स मैंने पहले करवा रखे हैं आप लोगों को, आप देख सकते हैं जाकर के प्लेलिस्ट में वीडियो को। तो दोस्तों नो सुनर के साथ हमेशा देन का उपयोग किया जाता है, ठीक है, नो सुनर देन, ठीक है, नो सुनर के साथ हमेशा देन आता है। तो देन, देन, वेन ये सब ऑप्शन में था, लेकिन देन जिन्होंने भी किया होगा उनका सही होगा, ठीक है। तो ये आया था क्वेश्चन। आगे इंक्लूड का एंटोनियम्स, इंक्लूड का एंटो आया था और इंक्लूड का एंटो हो जाता है एक्सक्लूड और ओमिट, ओमिट भी हो जाता है, omit O M I T या फिर एक्सक्लूड, ठीक है, इन दोनों में से हो जाएगा, ठीक है, आपका इंक्लूड का एंटोनियम्स। अब होगा एबेंडन का सिनोनियम्स आया था। दोस्तों एबेंडन का सिनोनियम्स मुझे ऑप्शन तो नहीं मालूम है, लेकिन होता है आपका डिजर्ट, ठीक है, D E S E R T, desert हो जाता है एबेंडन का सिनोनियम्स। आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन था एक कि चार, सात, तेरह और बाईस, उसके बाद क्या होगा। ये एक सीरीज का क्वेश्चन था, ठीक है, और यहाँ पे बताना था हमें क्वेश्चन मार्क के जगह पे कि क्या होगा। देखिए दोस्तों इसको कैसे बनाना है आपको, यहाँ पे चार और तीन सात, ठीक है, सात और छः बारह, यहाँ पे छः और उसके बाद सॉरी सात और छः तेरह और उसके बाद आगे तेरह और नौ, ठीक है, बाईस हो जाएगा। तो देखिए तीन तीन के अंतराल पे ये बढ़ रहा है, तो यहाँ पे हम नौ के बाद कितना बारह बढ़ेगा, तो बाईस बारह कितना हो जाएगा थर्टी फोर यानी चौंतीस। तो देखिए यहाँ पे चौंतीस हो जाएगा राइट आंसर। तो जिन्होंने भी चौंतीस किया उनका बिल्कुल सही आंसर है। आगे क्वेश्चन था वर्ब ऑफ ऑब्जेक्टिव। अभी ये क्वेश्चन मुझे समझ नहीं आया, अगर आपको समझ आया आप ज़रूर बता देना, और मुझे छूट भी गया मुझसे, मैंने ये लिखा नहीं जल्दी जल्दी में, तो आप लोग ज़रूर इसका कमेंट करके आप लोग बताना कि वर्ब ऑफ ऑब्जेक्टिव क्या होगा। आगे I know him, ये क्वेश्चन आया हुआ था, वॉइस का क्वेश्चन था, ठीक है, इसको बदलना था, तो इसका हो जाता है he is known to me, ठीक है। ये क्वेश्चन इतना इजी वॉइस आ रहा है, इससे आप समझ सकते हैं कि आपका एक नंबर वॉइस और एक नंबर का नरेशन जो है वो तो बिल्कुल कंफर्म है, अगर आप अच्छे से थोड़ा सा भी अच्छे से ध्यान से पढ़ाई किए हैं तो। आगे एक था, एक और सीरीज का क्वेश्चन था कि चार सात बारह उन्नीस अट्ठाईस, ठीक है, आगे क्या होगा। इस सीरीज में देखिए कैसे बढ़ाया गया है, चार के बाद तीन बढ़ गया, ठीक है, सात हो गया, सात के बाद पाँच बढ़ गया, बारह हो गया, बारह के बाद सात बढ़ गया, उन्नीस हो गया, उन्नीस के बाद नौ बढ़ गया, आपका कितना हो गया अट्ठाईस हो गया। तो अट्ठाईस के बाद नौ के बाद ग्यारह ही बढ़ेगा ना, दो दो बढ़ रहा है तो, तो दो ग्यारह बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा उनतालीस हो जाएगा, यानी आंसर कितना हो जाएगा उनतालीस। आगे बढ़ते हैं हम। आगे क्वेश्चन था विटामिन के का क्या काम है, मतलब मनुष्य के शरीर में विटामिन के क्या महत्व रखता है, ठीक है। दोस्तों विटामिन के की बात की जाए, बहुत सारे उपयोग हैं, बहुत सारी अच्छाइयाँ हैं विटामिन के की। जैसे कि आपका रक्त का जो थक्का जमता है, जैसे मान लो आपका कहीं कट गया तो अगर आप आपके अंदर विटामिन के नहीं है तो आपका ब्लड रुकेगा ही नहीं, मतलब रुकेगा ही नहीं बिल्कुल, ठीक है। तो ये बहुत ही आवश्यक है इसके लिए, ठीक है। उसके बाद हड्डियों के लिए, आपके बोन्स के लिए भी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है विटामिन के, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम, वन वर्ड आया था एक, वन वर्ड आया था होरिजोन, ठीक है। अब वन वर्ड आया था होरिजोन, अब क्या आया था ये नहीं पता है, लेकिन होरिजोन का वन वर्ड आया था। आगे पैसेज से चार क्वेश्चन थे, ठीक है। पैसेज आपका ईजी था, इजी बोलें या फिर मॉडरेट बोलें, इजी टू मॉडरेट बोल सकते हैं, तो इसी टाइप का क्वेश्चन था। पैसेज बहुत कम ही शिफ्ट में हार्ड आया है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग देख लेना। आगे एक और क्वेश्चन जो कि लास्ट है अभी का, माँ बाप की औसत आयु 35 साल तथा माँ बाप और पुत्र की औसत आयु 27 साल है, तो पुत्र की आयु क्या है? ये क्वेश्चन आया हुआ था। हो जाएगा आपका पुत्र की आयु कैसे निकालेंगे हम, हमारे जैसे कि माँ बाप की औसत आयु 35 साल है, ठीक है, तो यहाँ पे 27 इंटू तीन कर देंगे, माइनस पैंतीस इंटू दो, तो इक्यासी में से 70 घट जाएगा तो हमारा हो जाएगा 11 साल। यानी जो बेटा है या फिर पुत्र है उसकी उम्र जो है 11 साल है, ठीक है, ये हो जाएगा आंसर। तो दोस्तों यही क्वेश्चन थे अभी आपके लिए, और जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैंने आप लोगों को करवा दिए, और बाकी जो भी जैसे जैसे आता जाएगा कल का भी तो मैं करवा दूंगा। और कल के लिए आप लोग थोड़ा सा अपने अंदर नर्वसनेस मत आने देना और बिल्कुल मोटिवेटेड रहना, अच्छे से जाना एग्ज़ाम देने, सब कुछ अपना डॉक्यूमेंट अच्छे से लेके जाना, और जो भी हो आपका एग्ज़ाम में क्वेश्चन आए आप ज़रूर हेल्प करना अपने साथियों की, मुझे बता करके क्वेश्चन, ताकि मैं उन लोगों को बता सकूं। और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, इसे शेयर करना अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।